नमस्कार, मैं हूं अमित और आप देख रहे हो मेरा YouTube channel DreamCT tutor. तो DreamCT tutor में आपका स्वागत है। तो आज मैं जो बताने वाला हूं वो बिना plugins की आप CGI एडवर्टीजमेंट कैसे बना सकते हो वो मैं दिखाने वाला हूं, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने मुझसे ये पूछे थे कि किस तरह से हम लोग बना सकते हैं CGI advertisement without any plugins, right. मैंने पहले भी इसको कवर किया हुआ था जब 2025 न्यू आए हुए थे After Effects के, पर फिर से मैं बता देता हूँ एक बार कि किस तरह से आप CGI एडवर्टीजमेंट बना सकते हो विदाउट एनी plugins, राइट। इसमें आपको 3D एलिमेंट्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसमें आपको blender की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए, बहुत मज़ेदार होने वाली है ये सेशन, देखते हैं हम लोग CGI advertisement without any plugins. तो सबसे फर्स्ट आपको करना क्या है, कोई भी एक वीडियो फुटेज आप ले लो कुछ इस तरह से जहाँ पे आपको डिस्प्ले कराने हैं, कुछ भी हो सकते हैं, कोई भी एम्प्टी स्पेस हो सकते हैं जहाँ पे आपको अपने डिस्प्ले कराने हैं अपने आर्ट वर्क को या फिर अपने एडवर्टीज़मेंट को 3D। तो सबसे फर्स्ट आपको जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप कर देने हैं अपने कॉम्प पे, एंड then आप देख सकते हो कि यहाँ पे आपके वीडियो फुटेज आ चुके हैं। तो इसको मैं थोड़ा क्रॉप कर लेता हूँ बिकॉज मैं टेन सेकेंड्स काफ़ी हैं, एट टू टेन सेकेंड्स बहुत होते हैं एडवर्टीज़मेंट के लिए। तो ये मेरे आ चुके हैं एंड then मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जाकर कैमरा ट्रैक कर लेता हूँ। तो ये मेरा ट्रैक हो चुका है यहाँ। तो ये कुछ इस तरह से आ चुके हैं, बट मुझे और भी अगर चाहिए होगा डिटेल तो आप क्या करो, एडवांस में चले जाओ एंड then यहाँ पे जाकर आप कर लो इसको टिपिकल, राइट। तो टिपिकल करोगे तो थोड़े से और भी डिटेल्ड आपको मिल जाएंगे, जो ट्रैकिंग पॉइंट्स हैं वो आपको मिल जाएंगे थोड़े से डिटेल में। अब डिटेल एनालाइज करने का मतलब हो गया कि आपको थोड़े से बेटर तरीके से मिल जाएंगे, जैसे मुझे यहाँ पे मिल गए हैं जो मुझे नहीं मिल रहे थे नॉर्मली जब मैंने किया था तो ट्रैक। तो अभी इसको क्या करना है, जस्ट राइट क्लिक आपको करने हैं, सॉलिड एंड कैमरा अप्लाई कर देना है। देखो जाकर बहुत ही बढ़िया तरीके से स्टक हो चुके हैं। अगर मैं प्ले करूँ तो आप देख सकते हो कि वो अपने जगह पे बहुत ही बढ़िया तरीके से आ चुका है, कुछ ऐसे, राइट। बस मुझे कुछ ऐसा ही चाहिए जैसा मुझे चाहिए था, मुझे मिल गए हैं। आप चाहो तो इसको थोड़ा सा मूव कर सकते हो, लाइक मैंने क्या किया, पी प्रेस करके पोजीशन को मैंने मैं थोड़ा सा सेट कर देता हूँ, राइट। तो आप चाहो तो थोड़ा सा बैक लेके चले जाओ बिकॉज ऑफ की डिस्प्ले अगर आपको कराने हैं तो मैं थोड़े से इसको बैक लेके चले जाता हूँ, राइट। तो थोड़ा सा बैक ले लो एंड देन अगर इसको स्केल करना है तो आप यहाँ पे स्केल में आ जाओ एंड देन थोड़े से लार्ज साइज़ में आप ले सकते हो कुछ ऐसे। तो आई थिंक इतना बड़ा है, जितना जितना चाहिए था मुझे मिल गया है। तो फर्स्ट मैंने कुछ इस तरह से सेट कर रखा है अपने प्लेन को, अपने कार्ड को। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे एक बार जब हो जाए तो अपने प्रोडक्ट्स को लेकर आ जाओ। आप कुछ भी यहाँ पे डिस्प्ले करा सकते हो, आप शूज़ लेकर आओ, आप रिस्ट वॉच लेकर आओ, आप कोल्ड ड्रिंक लेके आओ, जो भी थ्री डी प्रोडक्ट्स हो सकते हैं आप सारे यहाँ पे लेकर आ सकते हो एंड देन उसको आप CGI एडवर्टीजमेंट में ले सकते हो। तो मैं चाहता हूँ कि मैं कुछ रिस्ट वॉच लेकर आऊँ, I mean smart watch लेकर आऊँ यहाँ पे डिस्प्ले कराने के लिए। तो सबसे फर्स्ट आपको करने क्या होंगे, देखो न्यू फीचर में आपको हमेशा याद रखना कि जब भी आप न्यू फीचर ले रहे हो तो मेक श्योर कि आपको एडवांस जो थ्री डी है वो इनेबल होना चाहिए, बट ये ऑटोमेटिक हो जाते हैं अगर आप न्यू यूज़ कर रहे हो तो। ओके, अदरवाइज़ अगर नहीं मिलता है आपको वो थ्री डी, तो आप जब भी आप यहाँ पे जाकर आप लेते हो कॉम्पोजिट सेटिंग में तो आपको यहाँ पे भी आपको मिल जाएंगे। थ्री डी रेंडर को आपको इनेबल कर लेना है, बट बाय डिफ़ॉल्ट ये इनेबल रहते हैं तो आपको करने की ज़रूरत नहीं है, राइट। एंड then अभी मुझे चाहिए यहाँ पे थ्री डी ऑब्जेक्ट्स को कैसे लेके आना है, तो फर्स्ट आप चले जाओ यहाँ पे एंड then यहाँ से मैं स्केच फैब आप लॉगिन कर लेना फर्स्ट अपने अकाउंट से, तो आप डाउनलोड कर पाओगे। एंड then कभी भी लेना है तो आपको डाउनलोडेबल ही लेना है यहाँ पे, राइट। मैं यहाँ पे जस्ट uh, मुझे जो भी सर्च करने हैं आप सर्च करो, लाइक मैंने यहाँ पे स्मार्ट मैंने कर दिया स्मार्ट वॉच, राइट। तो सिंपल सा मैंने स्मार्ट वॉच को यहाँ पे ले लिया है। अब स्मार्ट वॉच आपको जो भी चाहिए होंगे इसमें से आप ले सकते हो, क्लिक करो एंड then आप डाउनलोड कर सकते हो। तो आप देख लो कि कौन सा यहाँ पे डाउनलोड हो सकता है। तो मैं चाहता हूँ इसको क्लिक करो एंड then मैं इस रिस्ट वॉच को मैं डाउनलोड करना चाहता हूँ। ओके, तो सिंपल स्क्रॉल करो, आपको यहाँ पे डाउनलोड थ्री डी मॉडल मिलेंगे, तो आपको डेफिनेटली इसको क्लिक कर देने हैं। एंड then यहाँ पे आपको जब भी चाहिए होगा तो आप G L B file format ही लो, because आपकी जो न्यू वाले After Effects हैं उसमें जी एल बी जो फाइल है, dot G L B file formats या एक्सटेंशन जो बोलते हैं वो हमें सपोर्ट करता है। तो आपको मेक श्योर कि आपको ये डॉट जी एल बी ही होने चाहिए, राइट। एंड then download करके आप क्लिक कर दो, वन के, टू के, फोर के जो भी आपको अच्छे लगते हैं आप ले सकते हो। ओके, तो मेरा डाउनलोड हो जाने के बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे आ जाता हूँ, राइट। मैं इसको लेके आता हूँ। इम्पोर्ट कैसे करना है, डबल क्लिक एंड then यहाँ से आप चाहो तो लेकर आ जाओ, जो भी आपको फाइल चाहिए आप डाउनलोड कर लो, I mean import कर लो। अब इसे भी मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो। सी, अब जब भी ड्रैग एंड ड्रॉप करोगे तो यहाँ पे आपके स्मार्ट वॉच के नाम आ जाएंगे, एक्सटेंशन आ जाएगी एंड then object को स्केल भी करना है। तो मैं चाहता हूँ ऑब्जेक्ट को थोड़े से ना मैं स्केल कर दूँ, I think मेरे हिसाब से टेन काफ़ी है इतने, राइट। तो टेन भी आप ले सकते हो, बाद में मैं देख लेता हूँ। तो मैं टेन साइज़ में स्केल कर लिया है, आप चाहो तो टेन ट्वेल्व कुछ भी ले सकते हो, राइट। अब ये एक बार आ जाए ना तो आपको एडजस्ट करने है इसके ऊपर, राइट। तो मैं क्या करता हूँ, स्मार्ट वॉच का जो पोजीशन है आप पी प्रेस करके पोजीशन ले लो एक्स वाई में, थोड़ा सा नीचे ऊपर जैसा भी आपको चाहिए होगा आप एडजस्ट कर लो। बट अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है कि कहाँ पे पोजीशन है तो एक काम और कर सकते हो, आप चले जाना एडवांस में एंड then यहाँ पे रेंडर ऑप्शन मिलेंगे आपको, क्लिक कर दो। कुछ करना नहीं है यहाँ पे क्लिक, आपको सिर्फ फिट टू स्क्रीन करके आपको ओके कर देना है, राइट। ये फर्स्ट आपको काम कर लेना है, राइट। फिर राइट क्लिक करो एंड then यहाँ पे आपको चले जाना है new and then you have to apply और ऐड लाइट। लाइट में आपको बहुत सारे लाइट्स मिलते हैं, पैरेलल, स्पॉट, पॉइंट, एम्बियंट, सबको इग्नोर करना है। एंड then आपको लेना है यहाँ पे एनवायरनमेंट लाइट। मेक श्योर कि cast shadow should be checked, right. तो इसको आपको चेक होने चाहिए, क्लिक करके एंड then okay कर दो। तो ये आपको फर्स्ट काम कर लेने हैं। तो ये होने के बाद अब आप, मैं चाहता हूँ कि इसको थोड़ा सा एडजस्ट करूँ अपने इस जो प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर मुझे शेडो क्रिएट करने हैं वो मुझे चाहिए होगा। एंड then एक काम और भी कर सकते हो, आ, जैसे कि थ्री डी में हम लोग H D R image use करते हैं रिफ्लेक्शन क्रिएट करने के लिए, तो आप भी ले सकते हो। कैसे ले सकते हो, डबल क्लिक एंड then चले जाओ एच डी आर इमेजेस में। But H D R make sure कि आपको आउटडोर वाले होने चाहिए, इंडोर मत ले लेना। तो मैं चाहता हूँ कि कोई एक आउटडोर वाले कुछ ले लेता हूँ, जैसे ये मेरे पास हैं। इसको आपको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देने हैं यहाँ पे, राइट। तो ये हमारे आ चुके हैं, बट अप्लाई कैसे करोगे लाइट के ऊपर, तो आपको चले जाना है एनवायरनमेंट पे, राइट। एंड then यहाँ पे सोर्स मिलेंगे, सोर्स में जाकर आपको पिक कर लेने हैं, जो भी आपने एच डी आर जिस नाम का है उसे पिक कर लो, तो आपको रिफ्लेक्शन मिल जाएंगे, आपके ऑब्जेक्ट के ऊपर जो रिफ्लेक्शन क्रिएट होंगे वो आपको मिल जाएंगे। एंड then अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जाता हूँ एंड then adjust करता हूँ जहाँ पे मुझे इसके शेडोज़ क्रिएट करने हैं। मीन्स पोजीशन अभी भी करेक्ट नहीं है, तो आप स्मार्ट वॉच पे जाओ, पोजीशन को आपको एडजस्ट कर लेना है थोड़े से, जहाँ पे भी आपको मिल रहे हैं, तो यहाँ पे थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना है। ओके, एंड then scale भी करने हैं, तो थोड़े से साइज़ भी इंक्रीज़ कर लो एंड then position भी। देखो अभी भी ये इसके सामने में आ रहा है, इसका मतलब है कि अभी भी दूर है, तो मैं थोड़ा एडजस्ट कर लेता हूँ इसको। हाँ, अब आप देख सकते हो ये ठीक उसके ऊपर आ चुके हैं। अब आप पकड़ के भी इसको ऊपर में लेके जा सकते हो। तो आप देख सकते हो इसके शेडोज़ आपको यहाँ पे दिखने स्टार्ट हो चुके होंगे, राइट। तो शेडो आपको मिल रहा है यहाँ पे। एंड then shadow के पोजीशन को भी आप चेंज कर सकते हो अपने एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग। जैसे एनवायरनमेंट में आप जाओगे, यहाँ पे भी मिलते हैं, जैसे क्लिक करोगे ना यहाँ पे, तो आप देख सकते हो इसके ट्रांसफॉर्म में कि आप रोटेशन ले सकते हो, मीन्स शेडोज़ के डायरेक्शन कहाँ चाहिए। सी, तो आपको जहाँ पे भी चाहिए होएगा ना उस जगह पे आप इसके शेडो को ले सकते हो बहुत ही बढ़िया तरीके से, राइट, जैसे मैं ले पा रहा हूँ। तो ये काम कर लेना है। इंटेंसिटी चाहो तो थोड़े से और आप इंक्रीज़ कर सकते हो, यहाँ से भी कर सकते हो इंटेंसिटी, यहाँ से भी कर सकते हो। तो मैं क्या करता हूँ, इंटेंसिटी को 120 पे रखता हूँ, राइट। तो आप देख सकते हो शेडोज़ वगैरह आ रहे हैं यहाँ पे। अब मैं चाहता हूँ कि शेडो तो कैप्चर हो, लेकिन मुझे ये पर्पल वाले जो और या फिर लेवेंडर वाले जो मुझे कार्ड मिल रहे हैं ना, वो मुझे नहीं चाहिए, राइट। तो मैं क्या करूँगा, पहले तो थोड़ा सा स्केल बड़ा कर लो, Now it's look better. Okay, इतने बड़े साइज़ में रखता हूँ, बट इसको हाइड भी करना है। तो आपको क्या करना है, जस्ट क्लिक करो यहाँ पे, राइट, अपने कार्ड को सिलेक्ट कर लो फर्स्ट, क्लिक करो एंड then यहाँ पे मटेरियल ऑप्शन में चले जाना, राइट। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा एक्सेप्ट शेडो। तो आपको देखो इसमें तीन क्लिक करने पड़ते हैं, first is for on, second is for only, only में आपको ही रखना है बस, एंड then third करोगे आप तो ऑफ हो जाएंगे। तो ऑन ऑफ एंड then यहाँ पे एक और ऑप्शन आते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं ओनली। तो ओनली में अगर जैसे ही मैं क्लिक कर रहा हूँ तो आपको शेडो मिल रहे हैं, ऑब्जेक्ट हाइड हो चुके हैं, राइट। तो आप देख सकते हो बहुत ही बेटर तरीके से यहाँ पे आ चुका है हमारे पास आ, हमारे प्रोडक्ट को। अब मैं थोड़ा सा एनिमेट करता हूँ इसको, तो बहुत ईजी वे में मैं दिखा देता हूँ आपको। चले जाना है यहाँ पे अपने रिस्ट वॉच के पास, रिस्ट वॉच पे चले जाओ, राइट। थोड़े से अगर स्केल करना चाहते हो तो आप एस प्रेस कर दो फॉर स्केल, थोड़े से साइज़ बड़े कर लेना। ओके, I think ये काफ़ी है यहाँ पे। अब मैं इसको एनिमेट करता हूँ। तो फर्स्ट मैं चाहता हूँ ड्रॉप करके आए यहाँ पे, तो इसकी पोजीशन को फर्स्ट मैं ना टू सेकेंड्स में जाकर वन सेकेंड, वन सेकेंड में जाओ एंड then इसके पोजीशन जो है हमारे रिस्ट वॉच के उसको आप लॉक कर दो, राइट, मीन्स अपने जगह पे रहेंगे। एंड then starting में आप आ जाओ, राइट। स्टार्टिंग में मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा ऊपर लेके चला जाता हूँ, ओके। एंड then आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा, सॉरी ये अभी भी स्केल मोड में है तो मुझे स्केल नहीं चाहिए, सॉरी। तो मैं क्या करता हूँ, रिस्ट वॉच का पी प्रेस कर देता हूँ फॉर पोजीशन। तो मैं फर्स्ट यहाँ पे टू सेकेंड्स में आ जाता हूँ, आप वन सेकेंड में भी ले सकते हो, but I think two is also fine. And then position को क्लिक कर देता हूँ, ओके। एंड then यहाँ पे वन सेकेंड में क्या होएगा, इसकी पोजीशन मैं ऊपर कर देता हूँ, ओके। मीन्स ये क्या होएगा, कुछ इस तरह से आ जाएंगे, राइट। पोजीशन बहुत बढ़िया है, आ चुके हैं वहाँ पे, ओके, कुछ ऐसे। एंड then मैं चाहता हूँ इस बीच ये थोड़ा रोटेट होकर भी आए तो ज़्यादा बेटर मुझे लगेगा, ओके। बट फर्स्ट थिंग आप इसको एफ नाइन प्रेस कर दो, ओके। मीन्स आपको क्या करना है, जितने भी कीज़ हैं उस पर चले जाना है एंड then F nine कर लेना है, या फिर आप यहाँ से भी जाकर आप ईज ईज ले लेना, राइट। ईज ईज लेने के बाद एक काम और भी आपको करने हैं, आप चले जाओ यहाँ पे ग्राफ में एंड then अगर आपको ग्राफ ऐसे मिल रहे हैं तो मेक श्योर कि आपको यहाँ पे क्लिक करना है एंड then edit value छोड़कर आपको लेना है स्पीड ग्राफ, बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड then इसे सेलेक्ट करके आप क्या करो, थोड़े से इसको मूव कर दो कुछ ऐसे, right. Ease in ease out kind of जो है ईज इन ले लेना आप यहाँ पे, फाइन। अब इसका देखोगे अगर एनिमेशन आप देखोगे कुछ, इसको हटा दो, काफ़ी है, सी तो फास्ट टू स्लो है। तो अभी ये हो रहा है एंड then plus मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा ना ये रोटेट होकर भी आए, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आप आर प्रेस कर दो for rotation, okay. And then ये यहाँ पे तो आ गया रोटेशन। किस रोटेशन में आपको चाहिए होगा, ये नहीं चाहिए मुझे, मुझे चाहिए होगा rotation, sorry Z axis, now it's look better, right. तो स्टार्टिंग में मैं टू सेकेंड्स में मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जो रोटेशन रहेंगे यहाँ पे चले जाओ एंड then Z rotation को मैंने क्लिक कर दिया एंड then to में जाकर क्या करो, इसकी जो रोटेशन है ना थोड़े से आप ऐसे ले लेना, राइट, थोड़े से इस एंगल में रहो तो ज़्यादा बेटर है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे now it's look better, right, कुछ ऐसा। एंड then आप चाहो ना तो यहाँ पे भी जो आपके यहाँ पे जो रोटेशन है उसको भी मैं क्या करता हूँ, राइट क्लिक कर लेता हूँ एंड then आप की फ्रेम पे चले जाओ, इजी ले लेना एंड then F nine भी आप प्रेस कर सकते हो। एंड then फिर से मैं चले जाता हूँ यहाँ पे एंड then select करो एंड then मैं यहाँ से स्लो इन स्लो आउट ले लेना, आप यहाँ से कुछ इस तरह से आपको ले लेना है, राइट। बस बहुत ईजी है, बहुत ईजी है। एंड then आप देख सकते हो अगेन यहाँ पे क्लोज करो एंड then आप एनिमेशन देख सकते हो हमारे फाइनल, राइट। पहले मैं सेव कर देता हूँ। अब आप देख सकते हो यहाँ पे ओके, तो आपका ये फाइनल रिजल्ट जो मैं यहाँ पे आप देख सकते हो कि कुछ रिस्ट वॉच आपको कुछ इस तरह से दिख रहे हैं, राइट। तो इस तरह से आप विदाउट एनी plugins आप बहुत सारी कुछ बना सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको दिखा दिया एक कि किस तरह से आप रिस्ट वॉच या शूज़ कुछ भी आप यहाँ से बना सकते हो बहुत ही ईजी वे में। तो ये है हमारा टॉपिक विदाउट एनी plugins आप किस तरह से बना सकते हो अपने प्रोडक्ट के CGI को। I hope कि आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी और आपने कुछ नया सीखा होगा। तो इस तरह से आप विदाउट plugins आप कोई भी चीज़ बना सकते हो, किसी भी तरह की three D C G I advertisement बना सकते हो। तो इस तरह से आप अपने पोर्टफोलियो एंड अपने क्लाइंट्स के लिए भी बहुत सारे CGI advertisement बना सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड then अपना प्यार इसी तरह से बरकरार रखें। मिलते हैं हम लोग After Effects के न्यू वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, टेक केयर।